उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट पार्क में एक जंगल है जहां आपको कभी नहीं जाना चाहिए। चाहे कुछ भी हो जाए, उस जंगल में कभी मत जाना। मुझे कई बार ये बात मेरे परिवार वालों ने बताई थी। मेरे नाना का घर उत्तराखंड में ही है और वो चाहे कितना भी खूबसूरत हो, अपने पहाड़, नदियों, संस्कृतियों, बाज़ारों की वजह से, पर उसने कई राज दबाए हुए हैं अपने अंदर इस जंगल की तरह। मेरे नाना मुझे उस जंगल की कई कहानियाँ सुनाया करते थे। वो बताते थे कि जो लोग अपनी ज़िंदगी से दुखी होते थे वो उस जंगल में चले जाया करते थे और फिर उन लोगों को कभी दोबारा नहीं देखा गया। कई बार हाइकर और एडवेंचरस लोग जो खुद को बहुत बहादुर समझते थे उस जंगल में जाया करते थे। उन्हें लगता था कि अपने अनुभव और जीपीएस की मदद से वो वापस आ सकते हैं, लेकिन वो भी गायब हो जाते थे हमेशा के लिए। लोगों की जंगल को लेके अलग अलग धारणाएं थीं। कुछ कहते थे वहाँ भूत प्रेत रहते हैं, कुछ बोलते थे जंगल में दूसरे दुनिया के भयानक जानवर रहा करते हैं जो इन सैलानियों को मार के खा जाया करते हैं, वगैरह वगैरह। फिर भी बावजूद इन सब कहानियों के और अखबारों में जंगल के खोए लोगों की न्यूज़ के, जब मैं तीस साल का था, मेरे अंदर उस जंगल के रहस्य को जानने की इच्छा बहुत प्रबल होती जा रही थी। मुझे इसका राज पता लगाना ही है। मेरे पास इसको लेके एक प्लान भी था। मैंने सोचा मैं अपने साथ रेडियो और जीपीएस लेके जाऊंगा। हालांकि जैसा कुछ लोग कहते हैं कि जंगल में जीपीएस ख़राब हो जाया करते हैं, इसके लिए मेरे पास एक और उपाय था। मैंने सोचा मैं एकदम सुबह जंगल में घुसूंगा और सूरज की आसमान में स्थिति की मदद से अपना वापसी का रास्ता ढूंढ लूँगा। इसके अलावा भी मेरे पास एक और प्लान था। मैं अपने साथ बहुत सारे लाल रिबन्स लेके जाऊंगा। हर थोड़ी दूरी पे मैं इन रिबन्स को पेड़ से बांध दूंगा, जिससे मेरे लिए वापसी का रास्ता बन जाएगा, अगर बाकी सब प्लान फेल हो गए तो।
इसके अलावा मैंने फैसला किया कि मैं ढेर सारा पानी और खाना अपने साथ लेके जाऊंगा, जो एक दिन से कई ज़्यादा का होगा। साथ ही एक पोलराइड कैमरा, अपनी जर्नल और टेप रिकॉर्डर भी साथ लेके जाऊंगा ताकि मैं अपने विचार और रास्ते की बातें रिकॉर्ड कर सकूं। हालांकि मैंने अपने परिवार में किसी को ये नहीं बताया कि मैं उस जंगल में जा रहा हूँ। शायद ये एक गलती है, पर मुझे पता है अगर मैं उन्हें बताऊंगा वो मुझे किसी भी हाल में नहीं जाने देंगे। चाहे मैं उन्हें अपने प्लान और अपनी सब तैयारियों के बारे में बताऊंगा, फिर भी वो नहीं जाने देंगे। तो मैंने चुपचाप ट्रिप की बुकिंग करा ली और आखिर वो पल आ गया। मैं उस घने जंगल की शुरुआत में खड़ा था और उसमें घुसने को तैयार था। मेरी पीठ पे मेरा बड़ा सा बैग था। मैंने जीपीएस की ओर देखा तो वो सही काम कर रहा था। घड़ी में सुबह के सात बजे थे। मैंने बैग से पहला लाल रिबन निकाला, एक लंबी सांस ली और पहले पेड़ में रिबन बांध दिया। इसी के साथ मैंने जंगल में अपना कदम रखा। जैसे ही मैं जंगल में दाखिल हुआ, मैंने देखा कि वो कितना घना था। वो इतना घना था कि ऊपर देखने पे आसमान भी दिखाई नहीं दे रहा था। इसने मुझे थोड़ा परेशान कर दिया, क्योंकि मुझे लगा कि सूरज की स्थिति से वापसी का रास्ता ढूंढने वाला प्लान अब थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन मैं बहुत ढंग से पेड़ों पे रिबन बांध रहा था। मैं एक रिबन बांधता और फिर पलट के पिछले रिबन को देखता, ये पक्का करने के लिए कि वो वहाँ से साफ दिख रहा है या नहीं, और आगे बढ़ जाता। मेरा इरादा जंगल में तकरीबन पाँच किलोमीटर अंदर जाके कुछ फ़ोटोज़ लेके, जर्नल में एंट्री करके, थोड़ी रिकॉर्डिंग करके फिर वापस आ जाने का था। मेरे अनुमान से इसमें मुझे छः घंटे के आसपास लगने चाहिए, यानी मैं एक बजे तक वापस आ जाऊंगा। मैं काफ़ी तेज़ी से दूरी तय कर रहा था। मैंने जीपीएस पे नज़र डाली तो वो गोल गोल घूम रहा था। शायद लोगों की बात सही थी। फिर भी मैंने चलते रहने का फैसला किया। मेरी घड़ी के टाइम के हिसाब से मैंने अंदाज़ा लगाया कि मैं लगभग दो से तीन किलोमीटर अंदर आ चुका हूँगा। मैं रुका और मैंने जंगल की अपने पोलराइड कैमरे से एक फ़ोटो क्लिक की।
मैं पिक्चर के डेवलप होने का वेट करते हुए आसपास देखने लगा। इस जंगल के बारे में इतनी बातें होते हुए भी वो बहुत खूबसूरत दिख रहा था। इतना घना होने की वजह से जंगल बहुत शांत भी था। एक सुकून भरा एहसास था वहाँ। मैंने सोचा यहाँ से जाके मैं अपनी खींची फ़ोटोज़ किसी मैगज़ीन को दूंगा ताकि वो उसे छाप सकें, और क्या पता इसके बाद मैं बहुत बड़ा ट्रैवल ब्लॉगर बन जाऊं। और मेरा ध्यान फ़ोटो पे गया, वो डेवलप हो चुकी थी। फ़ोटो में कुछ गड़बड़ था। मैंने उसे करीब से देखा, उसमें एक साया था। एक साया जो ऐसा लग रहा था पेड़ों के बीच से झांक रहा हो, जैसे वो झांकते हुए मेरी ओर देख रहा हो। एक लंबा परछाई जैसा इंसानी आकार का साया। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने धीरे से नज़रें ऊपर करते हुए अपने सामने उन पेड़ों की ओर देखा। वहाँ कुछ नहीं था। मैंने फ़ोटो को आंखों के सामने रख के पेड़ों के साथ मैच किया। हो सकता है कि ये पेड़ों की छाया हो या कोई डाल हो जो साया जैसा लग रहा हो, मैंने सोचा। लेकिन फ़ोटो में ज़रूर पेड़ों के पीछे कोई साया था जो अब वहाँ नहीं है। उस वक्त मैं क्या महसूस कर रहा था मैं बयां नहीं कर सकता। मेरी सब बहादुरी और प्लानिंग के बाद भी कुछ बातें हैं इस जंगल के बारे में जो शायद सच हैं। मैंने पलट के रिबन की ओर देखा। मैं अभी भी वापस जा सकता हूँ उन रिबन को फॉलो करके, बल्कि मुझे वापस ही जाना चाहिए। मैं दो तीन किलोमीटर जंगल में दाखिल हो चुका हूँ, जो अपने आप में खुद एक बड़ी बात है। पर अंदर से मैंने सोचा कि जिसके लिए निकला था उसे ख़त्म करके ही वापस जाऊंगा। मैंने सोचा मैं जितनी देर यहाँ खड़े होके सोचूंगा उतनी ही देर होती जाएगी, तो मैं आगे का रास्ता तय करने लगा। मैं अब तेज़ी से चल रहा था। जैसे जैसे मैं चल रहा था मुझे ये फीलिंग आ रही थी कि कोई मुझे देख रहा है। हर छोटी आने वाली आवाज़ की तरफ मैं पलट पलट के देख रहा था। उसके बाद मैंने ज़्यादा फ़ोटो नहीं खींची। आखिरकार मैं वहाँ था जहाँ मैं पहुँचना चाहता था, लगभग जंगल के बीचों बीच। मैंने बैग से पानी और खाना निकाला, वहाँ बैठ के अपनी जर्नल में एंट्री करी। मैंने अपने जंगल के अनुभव के बारे में उसमें लिखा।
जैसे जैसे मैं लिख रहा था, मैं इमेजिन कर रहा था कि न्यूज़ और मैगज़ीन वाले मेरे अनुभव के लिए मेरे पास आ रहे हैं। शायद मैं फेमस होने वाला हूँ। मैं काफ़ी एक्साइटेड था। मैंने वहाँ लगभग एक घंटा बिताया होगा, फिर मैं वापस जाने को तैयार था। मैं ये पक्का करना चाह रहा था कि शाम होने से पहले ही मैं जंगल से बाहर निकल जाऊं। मैंने अपनी घड़ी की ओर देखा। कुछ गड़बड़ है। मेरी घड़ी 9 पीएम टाइम दिखा रही थी, यानी रात के नौ। मैंने ऊपर देखा, सूरज ठीक पेड़ों के बीच मेरे सर के ऊपर था। अभी हद से हद बारह बजे होंगे। मैंने अपनी घड़ी को हिलाया, टाइम अभी भी 9 पीएम था। शायद मेरी घड़ी ख़राब हो गई है, मैंने सोचा, पर अभी भी मैं रिबन को फॉलो करते हुए वापस जा सकता हूँ। मैंने अपना सारा सामान जल्दी से बैग में रखना शुरू किया। जब मैं अपनी लीफ फ़ोटोज़ इकट्ठा कर रहा था, मैंने कुछ अजीब बात नोटिस की। मुझे लगा यहाँ कुछ ऐसी फ़ोटोज़ भी हैं जिन्हें मैंने नहीं खींचा था। मैं झुका और उन्हें देखने लगा। ध्यान से देखने पे मेरे होश उड़ गए। वो मेरी फ़ोटोज़ थीं, जंगल में घूमते हुए। वो अलग अलग एंगल से ली हुई थी, कुछ मेरे पीछे से, कुछ बगल से, लगभग 10 से 20 फीट की दूरी से। ये मेरी फ़ोटो किसने खींची और कैसे? मुझे चक्कर सा आने लगा था। मैंने सब कुछ अपने बैग में भरा और वहाँ से भागने को तैयार हो गया, जितनी जल्दी हो सके। मैं उठा और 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 जितनी दूर भी मैं देख पा रहा था, हर एक पेड़ पे वो लाल रिबन बंधा हुआ था। मेरी सांसें उखड़ने लगी जैसे जैसे मैं घबराहट में पसीना पसीना होता जा रहा था। उन पेड़ों और रिबन को देख के मेरा सर चकराने लगा था। मैंने बचा हुआ सामान ज़मीन पे छोड़ दिया और उस दिशा में भागने लगा जो मुझे लग रहा था कि शायद सही रास्ता है बाहर निकलने का। मैं भागता, गिरता, उठता चला जा रहा था, जबकि मेरे चारों ओर रिबन बंधे पेड़ थे। जितनी भी दूर मैं देख पा रहा था, मुझे खुद नहीं पता था मैं कितनी देर से भाग रहा हूँ। मेरी घड़ी में रात के बारह बजे थे, फिर रात के एक बजे, दो, तीन, फिर मुझे कुछ ऐसा दिखा जिसने मेरी बची हुई उम्मीद भी मुझसे छीन ली।
मेरे सामने मेरा छोड़ा सामान ज़मीन पे पड़ा हुआ था, जहां मैंने उन्हें छोड़ा था। मैं हार के ज़मीन पे लेट गया। सूरज की रोशनी पेड़ों के बीच से दिखाई दे रही थी। अभी भी ऐसा लग रहा था जैसे भरी दोपहर हो। सूरज अपनी जगह से हिला तक नहीं। मैंने अपना टेप रिकॉर्डर निकाला और ये रिकॉर्डिंग करने लगा। इस जंगल में कुछ दुष्ट है, कुछ शैतानी है, कुछ बहुत बुरा। मुझे यहाँ कभी नहीं आना चाहिए था। मुझे एहसास हुआ कि ये जंगल अब मुझे निकल चुका है और मैं यहाँ से अब ज़िंदा नहीं निकल सकता। और अगर आपको ये टेप रिकॉर्डर मिलता है और आप इसे सुन रहे हैं तो संभव है कि यहाँ से बाहर अब तुम भी नहीं निकल सकते।